दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से भारत के सभी फ्यूचर डॉक्टर्स का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे हम Indian Army में डॉक्टर बन सकते हैं, या यूँ कहें how to become a doctor in Indian army. Students, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है उन बच्चों के लिए जिनका सपना है डॉक्टर बनना, वो भी Indian Army में। तो प्लीज़ वीडियो को देखिएगा अंत तक और कल सब्सक्राइब हमारे यूट्यूब चैनल को। तो सबसे पहले बात करते हैं कि आर्मी में डॉक्टर बनने की जो बॉडी होती है वो कौन मैनेज करता है। दोस्तों आर्म फोर्स मेडिकल सर्विस यानी ए एफ एम एस, यह एक ऐसी रेगुलेटरी बॉडी होती है जो Indian Army में मेडिकल से जुड़े हुए सभी प्रोसेस को मैनेज करती है, मेंटेन करती है। यानी कितनी वैकेंसीज आनी है, कौन से डॉक्टर्स को कहाँ जाना है, कब ज्वाइनिंग होगी, सब कुछ जो है ए एफ एम एस जो एक बॉडी है वही रेगुलेट करती है। तो दोस्तों बात आती है कि आखिर कैसे ज्वाइन करें हम ए एफ एम सी। तो दोस्तों सबसे बड़ी चीज़ क्या है कि एक होता है आर्म फोर्स मेडिकल कॉलेज, आप सभी नाम सुना होगा। यहाँ पर एम बी बी एस की हैं एक सौ चालीस सीटें। तो अब अगर आप A F M C medical college से M B B S join करते हैं तब आप डायरेक्ट आर्मी में डॉक्टर बन सकते हैं। तो आइए बात करते हैं कि कौन-कौन से रास्ते हैं A F M C join करने के। दोस्तों एक तो होता है F F A F M C से आप मेडिकल यानी M B B S course कर लें। दूसरा क्या है कि आप देश की किसी भी रेगुलेटरी बॉडी से एम बी बी एस करके ए एफ एम एस यानी कि जो हमारी बॉडी है उसमें जब वैकेंसी निकले तो उसको आप अप्लाई करें। तो सबसे पहले बात करते हैं हम how to join A F M C medical college after twelfth, यानी कि ट्वेल्थ के बाद हम कैसे आर्म फोर्स मेडिकल कॉलेज को ज्वाइन करें। दोस्तों इसके लिए सिंपल सा प्रोसेस होता है। अगर आप ट्वेल्थ पास आउट हैं तब आपको NEET एग्ज़ाम यानी national testing eligibility cum entrance test, ये एग्ज़ाम देना होता है। इस एग्ज़ाम में आपके जितने अच्छे स्कोर होते हैं और अगर आपके number A F M C medical college की कट ऑफ रैंक में आते हैं फिर आपको यह कॉलेज मिल जाता है। और यहाँ से एक सौ चालीस सीटें जो एम बी बी एस की हैं उससे एम बी बी एस करके आप आर्मी में डॉक्टर बन सकते हैं। ये तो हुआ पहला प्रोसेस। बहुत से बच्चे आना क्वालिफिकेशन क्या होती है दोस्तों, तो वही क्वालिफिकेशन होती है जो कि आपका NEET एग्ज़ाम में होता है, यानी कि टेन प्लस टू में आपके बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री सब्जेक्ट हों और अगर आप हैं अनरिजर्व कैटेगरी में तो आपके नंबर फिफ्टी परसेंट हों। अगर आप O B C, S C, S T या फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं तो यहाँ पर फोर्टी फाइव परसेंट। लेकिन क्योंकि आर्मी में फिजिकली हैंडीकैप बच्चों के लिए वैकेंसीज थोड़ी सी कम आती है या वो कम अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर उन बच्चों के थोड़ा चांसेस कम होते हैं। बाकी का प्रोसेस सेम NEET वाला ही रहता है। अब बात आती है कि अगर आप NEET एग्ज़ाम नहीं दे के आ रहे हैं या आप एम बी बी एस कर चुके हैं तब कैसे ज्वाइन करेंगे। दोस्तों अगर आप देश के किसी भी मान्यता प्राप्त रेगुलेटरी बॉडी से एम बी बी एस कर चुके हैं और आपकी एज 45 ईयर से कम है तो इस केस में जब ए एफ एम एस, दोस्तों पूरी बात मैं एफ एम सी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ए एफ एम एस की बात कर रहा हूँ, जो रेगुलेटरी बॉडी होती है वह एम बी बी एस की कोई वैकेंसी निकालती है आर्मी में तो आप अप्लाई करते हैं, फिर वहाँ के जो डॉक्टर्स की बॉडी होती है या जो ऑफिसर्स होते हैं वो आपका इंटरव्यू लेते हैं और एक रिटर्न और इंटरव्यू के बेस पे आप Indian Army में डॉक्टर बन सकते हैं अगर आप F A F M C से एम बी बी एस नहीं किए हैं तो।
दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपके कोई सवाल है, कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करिए, हम चाहेंगे कि आपके उन सभी सवालों का जवाब मिले। दोस्तों एक बात और, अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और पाएँ मेडिकल से सबसे सही इन्फॉर्मेशन सबसे अच्छे तरीके से हमारे चैनल पे। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। आपसे दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।